हेलो साथियों, मैं पंकज वैष्णव आप सभी का स्वागत करता हूं Mission Gyan के Ekaksha चैनल पर। हम देख रहे हैं ट्वेल्थ क्लास के भूगोल सब्जेक्ट को। बुक है अपनी भारत लोग और अर्थव्यवस्था, और हम पहुंच गए हैं चैप्टर नंबर छह में, जिसका नाम है भारत के संदर्भ में नियोजन और सततपोषणीय विकास। इस चैप्टर का आज हम शुरुआत करने वाले हैं, इसका मतलब हम पहला पार्ट देखने वाले हैं। तो सभी का स्वागत है आज की क्लास में। Good evening to everyone. A gamer ji, Dev Pandit ji, BTS ji, Vinay ji, Rohit ji, Thakur ji, Krishna ji, Jaydev ji, सभी का स्वागत है। बाकी स्टूडेंट्स भी जुड़ जाइए जो रेगुलर क्लास लेते हैं, बाकी नए स्टूडेंट्स भी जुड़ जाइए। एनसी चावला जी, कृष्णा झा जी, सभी का स्वागत है। मोहित जी, सुशीला जी, विशाल मीणा जी, एनसी चावला जी, सुमित ओरांव जी, अ, सिकंदर जी, सत्यम जी, सुमन जी, ठाकुर जी, अ, राज सानी जी, एनसी चावला जी, देव जी, सभी का स्वागत है आज की क्लास में। शुरुआत करते हैं। हम पहले जानते हैं कि कर क्या रहे हैं। हम हम पढ़ रहे हैं भारत लोग और अर्थव्यवस्था, ये वाली बुक, और इसके चैप्टर समझने की कोशिश कर रहे हैं। ऊपर वाले पांच चैप्टर हम कंप्लीट कर चुके हैं। पहला जनसंख्या अच्छे से देखा था, दूसरा मानव बस्तियां बहुत अच्छे से जाना हमने, तीसरा भू संसाधन तथा कृषि बहुत अच्छे से पढ़ा, चौथा जल संसाधन अच्छे से देखा हमने, और पांचवा जो कि हमने कल कंप्लीट किया था खनिज तथा ऊर्जा संसाधन, वो भी हमने बहुत अच्छे से देखा। तो आज शुरुआत करने वाले हैं हम छठा चैप्टर, भारत के संदर्भ में नियोजन यानी कि प्लानिंग और सततपोषणीय विकास। जानेंगे ये दोनों शब्दों के मीनिंग क्या होते हैं और इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है। पहले एक बात मैं वापस रिपीट कर लेता हूं कि ये तीन चैप्टर यदि आपकी बुक में है तो उसे काट दीजिए, हमें उसका एक लाइन भी नहीं पढ़ना है। कौन-कौन से चैप्टर, ये वाली बुक में कौन-कौन से चैप्टर हटाने हैं? प्रवास का प्रकार, कारण और परिणाम हटा दीजिए। मानव विकास नहीं पढ़ना है, ये वाले बुक में मानव विकास नहीं पढ़ना है। जो पहली बुक थी हमारी उसमें मानव विकास हमें पढ़ना है। और आठवां चैप्टर निर्माण उद्योग, ये चैप्टर इसकी एक लाइन भी हमें नहीं पढ़नी है। यदि आपकी बुक में, पुरानी बुक में ये चैप्टर हो तो इन्हें काट दीजिए। तो शुरुआत करते हैं भारत के संदर्भ में नियोज, नियोजन और सततपोषणीय विकास को। ए गेमर किंग जी कमेंट कर रहे हैं प्रैक्टिकल फाइल कैसे बनाएं। देखो प्रैक्टिकल के बारे में मैं बता चुका हूं आपको कि जब ये बुक कंप्लीट हो जाएगी तब हम इत्मीनान से आराम से सारी बातें करेंगे, किस तरह से हमें आगे बढ़ना है प्रैक्टिकल में। ठीक है, प्रैक्टिकल करवाएंगे, कोशिश भी करेंगे कि जिस तरह से होने चाहिए वो हो, और कैसे फाइल मेंटेन करनी है, क्या-क्या चीजें करनी है, तब सारी बातें हम उस समय करेंगे। तो शुरुआत करते हैं भारत के संदर्भ में सततपोषणीय विकास और नियोजन। पहले नियोजन देखना है, उसके बाद हमें सततपोषणीय विकास के बारे में बात करनी है। पहले तो हम इनके मीनिंग समझ लेते हैं कि नियोजन का मतलब क्या होता है और सततपोषणीय विकास का मतलब क्या होता है।
नियोजन क्या होता है और सततपोषणीय विकास क्या होता है। और बात करनी है फिर इन दोनों के बारे में भारत के संदर्भ में। हर देशों का अपना अपना नियोजन होता है, अपना अपना सततपोषणीय विकास का तरीका होता है कि वो किस कैसे बढ़ेंगे इस दिशा में। तो हमें भारत के संदर्भ में अपने देश के बारे में जानना है कि कैसे नियोजन हो रहा है, होता आया है और सततपोषणीय विकास की दिशा में हम कैसे आगे बढ़ रहे हैं। तो पहले हमें इन दो शब्द के मतलब पता होने चाहिए, मीनिंग पता होने चाहिए। पहला है नियोजन। नियोजन का बेसिक सा मीनिंग है प्लानिंग। जैसे कि आप सभी ने मिलकर सोचा होगा कि हम क्रिकेट का मैच खेलेंगे, ठीक है, हम क्रिकेट का मैच खेलेंगे छुट्टी के दिन, संडे के दिन। तो आपने क्या-क्या प्लानिंग की होगी, आपको करना क्या है, क्रिकेट का मैच खेलना है। इसके लिए आपको दो टीमें चाहिएगी, कम से कम ग्यारह ग्यारह प्लेयर होने चाहिए, बाईस जने होने चाहिए। तो अब आप प्लानिंग करोगे कि कौन-कौन से बाईस जने आएँगे, कौन-कौन से बाईस स्टूडेंट्स मिलके हम खेलेंगे। अच्छा, कौन सा मैदान हम, अ, खेलेंगे, क्या वहाँ पानी तो नहीं भरा हुआ है, क्या वहाँ काटिया, काट, अ, कटीली झाड़ियाँ तो नहीं उग आई है, या फिर वहाँ कोई दूसरा प्रोग्राम तो नहीं हो रहा है। इस तरह की आप प्लानिंग कर रहे हो। अच्छा, बैट कौन लेके आएगा, बॉल कितनी होनी चाहिए, स्टंप्स कौन लेके आएगा, ये सारी आप प्लानिंग करते हो। आपका उद्देश्य है क्रिकेट का मैच खेलना और इसके लिए आप प्लानिंग कर रहे हो, जगह की प्लानिंग कर रहे हो, संसाधन की प्लानिंग कर रहे हो। अच्छा, बॉल नहीं है, बैट टूट गया है, तो कैसे हम सब मिलकर पैसा इकट्ठा करके बैट लाएँगे, बॉल लाएँगे। इस तरह की चीजें क्या है, प्लानिंग। हम अपने दैनिक जीवन में बहुत सारी प्लानिंग करते रहते हैं। भाई अपने घरों में शादियाँ होती है तो अपने मम्मी पापा, दादा दादी, नाना नानी मिलके उसकी प्लानिंग करते हैं, कौन हलवाई होगा, टेंट कौन लगाएगा, उसको कितना रुपए सस्ता वाला लेना है, महँगा वाला लेना है, खाने में क्या-क्या लेना है, कौन से भवन को बुक करना है या मैदान खाली पड़ा है उसमें ही शादी का टेंट लगा देना है। ये सारी प्लानिंग के अंतर्गत आता है। और यही सारी प्लानिंग जब हम देश के स्तर पर, राज्य के स्तर पर देखेंगे तो वो सरकारी प्लानिंग के अंतर्गत आ जाएगी, सरकारी नियोजन के अंतर्गत आ जाएगा। तो नियोजन का मीनिंग क्या है, प्लानिंग करना। अब भारत के संदर्भ में क्या समझेंगे हम इसमें? भाई जब देश आजाद हुआ था उसके बाद बहुत सारी प्रॉब्लम थी भारत में और अभी भी बहुत सारी समस्याएँ हैं। जैसे जैसे देश आगे बढ़ता है नई नई समस्या भी आती है, पुरानी समस्याओं को हल भी करते रहते हैं। तो जब देश आजाद हुआ था तब गरीबी थी, बेरोजगारी बहुत ज्यादा थी, खेती कृषि इतना अच्छा नहीं था, उद्योग का विकास इतना अच्छा हुआ नहीं था, आर्थिक विकास के मामले में भी हम पिछड़े हुए थे। तब सरकारों ने सोचा कि कैसे हम ये सारे क्षेत्र को सही कर पाएँ, गरीबी मिटा पाएँ, बेरोजगारी दूर कर पाएँ, कृषि क्षेत्र में, उद्योगों के क्षेत्र में, आर्थिक विकास में हम कैसे आगे बढ़े, इसके लिए उन्होंने प्लानिंग की। और इन प्लानिंग को करने के लिए बहुत सारी संस्थाएँ बनाई गई, अभी हम देखेंगे उनके बारे में। जैसे कि प्लानिंग कमीशन आया, योजना आयोग आया और उसके बाद अभी नीति आयोग आया दो हज़ार पंद्रह में। तो यही सारी चीजें इस चैप्टर में देखनी है। और नियोजन के भी अलग-अलग रूप है कि कैसे करें हम प्लानिंग, कैसे करें।
एक तो किस क्षेत्र में करना है वो देखें कि क्या कृषि क्षेत्र में, पूरे भारत में कृषि क्षेत्र में ध्यान देना है या उद्योगों के क्षेत्र में देना है, किस तरह से किस क्षेत्र में ध्यान देना है। दूसरा है जगह कि क्या राजस्थान में क्या-क्या ध्यान देना है या मध्य प्रदेश में क्या-क्या ध्यान देना है, केरल में क्या-क्या चीजों का ध्यान देना है। सर आप सुन सकते हैं? नहीं, सुन नहीं सकता हूं, मतलब सुन तो सकता हूं, आप वहां से कमेंट कीजिए ना। बिल्कुल, नियोजन दो प्रकार का होता है, अब इन देखेंगे हम डिटेल में। तो नियोजन हमने पहला शब्द का मीनिंग समझ लिया। दूसरा शब्द है चैप्टर में सततपोषणीय विकास। सततपोषणीय विकास में तीन शब्द है, सतत यानी लगातार, पोषणीय मतलब कि जो पोषण दे सके, लगातार पोषण दे सके, ऐसा विकास करना है। इस पूरे शब्द का मीनिंग क्या हो गया? इस पूरे, अ, तीन शब्दों का जो मिला जुला सततपोषणीय विकास, इसका क्या मतलब हो गया? हमें ऐसा आर्थिक विकास करना है जो कि आने वाली पीढ़ियों की जरूरतों का भी ध्यान रखे। जैसे कि हम आज बड़ी मात्रा में बिजली कोयले से पैदा करते हैं और आज की पीढ़ी, हम लोग ही ये सोच ले कि हम ज्यादा से ज्यादा बिजली का प्रयोग करेंगे, अंधाधुंध प्रयोग करेंगे, लापरवाही से प्रयोग करेंगे, कोई ध्यान नहीं देंगे, तो हम ज्यादा से ज्यादा कोयले का जमीन से निकालेंगे और उससे बिजली बनाने की कोशिश करेंगे और इतना अंधाधुंध तरीके से हम यूज करेंगे कि आने वाले समय में कुछ ही सालों में कोयला खत्म हो जाए। तो हमारी जो आने वाली पीढ़ी है, आज से 15-20 साल, 25-30 साल बाद जो लोग आएंगे, क्या उन्हें कोयले की जरूरत नहीं पड़ेगी? क्या उन्हें बिजली की जरूरत नहीं पड़ेगी? उनको भी बिजली की जरूरत पड़ेगी, हमसे ज्यादा ही पड़ेगी। तो उनके लिए भी कोयला बचा रहना चाहिए। हम इस तरह से यूज ना करें कि आज ही वो कोयला या कुछ सालों में ही कोयला खत्म हो जाए। तो हमें ऐसा आर्थिक विकास करना है, इस तरह से आगे बढ़ना है कि हम आने वाली पीढ़ियों की जरूरतों का भी ध्यान रख सके। ऐसे विकास को कहा जाता है सततपोषणीय विकास। ऐसा विकास जो लगातार आने वाली पीढ़ियों का भी ध्यान रख सके, उनका भी जरूरतों का पोषण कर सके, उसे कहा जाता है सततपोषणीय विकास। तो इस चैप्टर में हमें भारत के संदर्भ में, अपने प्यारे देश भारत के संदर्भ में एक तो नियोजन देखना है, नियोजन से जुड़ी कुछ बातें हैं वो देखनी है, और उसके बाद भारत में सततपोषणीय विकास के लिए कैसे हम आगे बढ़ रहे हैं, उसमें क्या-क्या आयाम शामिल है वो समझना है। तो शुरुआत करते हैं अपने भारत के संदर्भ में सततपोषणीय विकास और नियोजन की। सबसे पहले हम एक कहानी देख लेते हैं 1947 से जो कहानी शुरू होती है। 15 अगस्त 1947 को अपना प्यारा देश भारत आजाद हुआ, ब्रिटेन के चंगुल से बाहर निकला। आजादी जब मिली तो बहुत सारी समस्या थी। हम नए नए अभी आजाद हुए ही हैं, बहुत सारी समस्याएं मैंने बताया, जैसे गरीबी की समस्या है, बेरोजगारी की समस्या है, कृषि क्षेत्र अभी बहुत पिछड़ा है, सिंचाई क्षेत्र या सिंचाई के अभी इतने ज्यादा प्रावधान किए नहीं है ब्रिटिशर्स ने, उद्योग इतने ज्यादा विकसित है नहीं और आर्थिक विकास के मामले में हम बहुत ज्यादा पिछड़े हैं। तो इस समस्या से लड़ने के लिए सरकार ने कहा, भारत सरकार ने कहा कि हम कुछ प्लानिंग करेंगे, हम कैसे आगे बढ़ने वाले हैं, हम पांच साल में, दस साल में, पंद्रह साल में अपने प्यारे देश भारत को कहां देखना चाहते हैं, गरीबी की कितनी समस्या मिट जाए, बेरोजगारी कितनी कम हो जाए, कृषि क्षेत्र में हम और क्या-क्या करें, कहां से बीज लाएं, कहां से उर्वरक बनाएं, कैसे हम सिंचाई क्षेत्रों को और ज्यादा ज्यादा बढ़ाएं, इसके लिए प्लानिंग करने का भारत सरकार ने सोचा। और इस प्लानिंग को करने के लिए एक अलग बॉडी बनाई गई, एक अलग संस्था बनाई गई 1950 में, जिसका नाम है योजना आयोग, जिसे हम जनरली इंग्लिश में कहते हैं प्लानिंग कमीशन। नाम से ही समझ में आ रहा है ये आयोग क्या करता है, ये योजनाएं बनाता है, प्लानिंग बनाता है, प्लानिंग कमीशन। 1950 में प्लानिंग कमीशन का गठन हुआ और ये प्लानिंग कमीशन क्या करेगा, ये सोचेगा, प्लान बनाएगा कि अच्छा ये वाली समस्या है, इसको सॉल्यूशन करने के लिए हम ये ये कर सकते हैं, इस राज्य में इस क्षेत्र में ये ये समस्या है, ये सारी चीजें हम कर सकते हैं। वो करने के लिए योजना आयोग बनाने लगी पंचवर्षीय योजना, यानी कि नाम से ही समझ में आ रहा है कि प्लानिंग कमीशन, योजना आयोग योजनाएं बनाएगा कितने कितने सालों की, पांच पांच सालों की पंचवर्षीय योजना कि इन पांच सालों में हम ये करने वाले हैं, आज से लेके आने वाले पांच सालों में हम ये ये चीजें करने वाले हैं। फिर वो टाइम पीरियड खत्म हो जाएगा, जब वो टाइम पीरियड खत्म हो जाएगा उसके बाद अगली पंचवर्षीय योजनाएं बनाई जाएगी कि अच्छा हम इन पांच सालों में अब ये करेंगे। तो 1950 में योजना आयोग बना और 1951 से इन्होंने ये पंचवर्षीय योजना लानी शुरू की। 1951 में पहली पंचवर्षीय योजना आ गई और चूंकि पांच सालों की है तो कितने साल चलेगी ये, पांच साल चलेगी। 1951 से लेके 1956 ये पहली पंचवर्षीय योजना और उसके बाद हर पांच पांच सालों में, हालांकि बीच में कुछ गैप आए वो अभी हम देखेंगे। तो पहली पंचवर्षीय योजना 1951 से 56 में आई, जिसके अंतर्गत, इस पहली पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत कृषि क्षेत्र पर ज्यादा ध्यान दिया गया। योजना आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है, बिल्कुल, लेकिन अभी योजना आयोग नहीं है, ठीक है। अभी नीति आयोग आपको नाम सुनने को मिलता होगा अखबारों में, वीडियोस में, यूट्यूब पे, नीति आयोग। अभी योजना आयोग नहीं है, अभी हम बात करेंगे कि योजना आयोग को हटा दिया गया। क्लास टेंथ, क्लास टेंथ की क्लासेस चल रही है, हिस्ट्री और Geography की अल्टरनेट चलती है, मतलब एक चैप्टर हिस्ट्री का चलता है, एक चैप्टर Geography का चलता है। वो क्लास आपको छह से सात डेली देखने को मिलती है। अभी हिस्ट्री की क्लास चल रही है, हिस्ट्री का एक चैप्टर कंप्लीट होगा, फिर Geography हम शुरू करेंगे। बिल्कुल इसके सदस्य सभी राज्यों के मुख्यमंत्री होते हैं, बिल्कुल।
तो पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन में आई। इसका मुख्य जो ध्यान था, मुख्य फोकस था, वो कृषि क्षेत्र को बढ़ाने का था कि हम कृषि क्षेत्र को बढ़ाना चाहते हैं, हम अनाज का ज्यादा से ज्यादा पैदावार करना चाहते हैं। अब वो क्या कैसे करेंगे वो ये योजना आयोग बताएगा इस पहली पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत। फिर हर पांच-पांच सालों में नई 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 पंचवर्षीय योजनाएं बनती गई और जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना थी उसका ड्यूरेशन था 2012 से लेकर 2017। ये लास्ट पंचवर्षीय योजना थी, इसके बाद पंचवर्षीय योजना नहीं आई क्योंकि ये योजना आयोग को भी खत्म कर दिया गया, योजना आयोग की जगह नीति आयोग बना दिया गया। तो पहली पंचवर्षीय योजना आपको याद रखनी है उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन, यहां पे एक है, यहां पर भी एक है, पचास इक्यावन, इक्यावन से छप्पन। और जो अंतिम पंचवर्षीय योजना है, जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना, भाई पहली उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन, दूसरी छप्पन से लेकर इकसठ, तीसरी इकसठ से लेकर आगे छियासठ, चौथी, फिर ऐसे ऐसे करते करते बारहवीं पंचवर्षीय योजना का समय क्या था 2012 से लेके 2017, ये पांच साल। 2017 के बाद कोई पंचवर्षीय योजना नहीं आई क्योंकि इसके बीच में 2015 में इस योजना आयोग को हटाकर नीति आयोग बना दिया गया था। ठीक है, तो 2015 में 1 जनवरी 2015 को भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने इस प्लानिंग कमीशन को हटा दिया और बना दिया नीति आयोग। तो प्लानिंग कमीशन कब बना, यानी योजना आयोग कब बना? 1950 में। पहली पंचवर्षीय योजना कब आई? 1951 में। और ये नीति आयोग कब बना? 2015 में। किसके स्थान पर बना ये? योजना आयोग के स्थान पर ही बना। अब योजना आयोग नहीं है, अब नीति आयोग ही है। और नीति आयोग इस तरह की योजनाएं नहीं बनाता है, पंचवर्षीय योजनाएं नहीं बनाता है। ये तीन साल की, सात साल की, पंद्रह साल की, ऐसे कुछ इन्होंने डॉक्यूमेंट बनाए हैं। इसका थोड़ा काम करने का तरीका अलग है, ये राज्यों के साथ कोऑर्डिनेट करता है और कुछ टेक्निकल सेवाएं भी ये देता है। ठीक है, तो आते हैं हम अपने मेन टॉपिक पर। ये तो हो गई अपनी बेसिक बात, नियोजन क्या है, सततपोषणीय विकास क्या है, प्लानिंग कमीशन क्या है यानी योजना आयोग क्या है, और नीति आयोग क्या है, और ये पंचवर्षीय योजना क्या है। ये सारे शब्द हमें इस चैप्टर में देखने को मिलेंगे, इसलिए हमने ये बेसिक चीजें जान ली। तो नियोजन क्या है, नियोजन हम समझ चुके हैं। अब इसको बुक की भाषा में क्या लिखा हुआ है, नियोजन एक सोच विचार कर संपन्न की जाने वाली प्रक्रिया है। एक प्रक्रिया, जैसे हमें क्रिकेट मैच खेलना था तो इसके हमें हमने बहुत कुछ सोचा समझा, कौन बैट लेके आएगा, कौन बॉल लेके आएगा, कौन स्टंप लेके आएगा, स्टंप नहीं है तो कैसे हम पत्थर रख लेंगे, क्या वहां मैदान में पत्थर होंगे, क्या कटीली झाड़ियां तो नहीं है, अच्छा कितनी बजे मैच खेलेंगे हम लोग, क्या सब लोग सुबह उठ पाएंगे या दोपहर में हम मैच खेलें, छुट्टी कब की है, ये सारी जो प्लानिंग करें वो नियोजन के अंतर्गत। तो नियोजन एक सोच विचार कर संपन्न की जाने वाली प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार करना, रूपरेखा मतलब एक प्लानिंग करना कि हाँ ऐसे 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 करेंगे, ये 22 लोग खेलेंगे, ये एम्पायर बनेंगे, ये कॉमन हो जाएगा, इस तरह की चीजें, एक रूपरेखा बनाना और उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए गतिविधियों के क्रियान्वयन को सम्मिलित करना है। हमारा उद्देश्य क्या है? क्रिकेट मैच खेलना है। रूपरेखा बना ली, अब उद्देश्यों की प्राप्ति करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, इन सारी चीजों का क्रियान्वयन कर रहे हैं। संडे आ गया, अब उठेंगे हम, सब लोग आपस में मिलेंगे कि हाँ सब लोग आ जाओ, अब वहाँ चलते हैं। अब कैसे जाएँगे, क्या ऑटो में जाएँगे, क्या साइकिल से जाएँगे, क्या कुछ लोग पैदल चलेंगे? तो ये सारी चीजें किसके अंतर्गत आ गई? नियोजन। नियोजन एक सोच विचार कर संपन्न की जाने वाली प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत कार्यक्रम की रूपरेखा बनानी है, साथ ही हमारे उद्देश्यों की प्राप्ति करने के लिए इन गतिविधियों का अच्छी तरीके से क्रियान्वयन करना ही नियोजन कहलाता है। अब यदि हम देश के स्तर पर या राज्य के स्तर पर बात करें तो नियोजन के दो तरीके हैं, प्लानिंग के दो तरीके हैं। एक तो खंडीय नियोजन और दूसरा है प्रादेशिक नियोजन। खंडीय नियोजन और प्रादेशिक नियोजन क्या होता है? खंडीय और प्रादेशिक नियोजन। खंडीय मतलब कि आप एक-एक क्षेत्र को देखो कि हाँ हम पूरे देश में खेती पर ध्यान देंगे, या हम पूरे देश में सड़कों पर ध्यान देंगे, या हम पूरे देश में शिक्षा पर ध्यान देंगे, या स्वास्थ्य पर ध्यान देंगे। यानी कि एक-एक खंड को देखना है। शिक्षा तो अब पूरे देश में हम शिक्षा पर ही ध्यान देंगे, ये खंड हो गया। और प्रादेशिक मतलब कि हर राज्यों को अलग-अलग पकड़ो, यानी कि राजस्थान में हमें क्या देखना है कि अच्छा पानी की कमी है या स्वास्थ्य की चीजों की कमी है तो राजस्थान में ये चीज करेंगे। मध्य प्रदेश में क्या चीज की कमी है वो चीज करेंगे। अच्छा नॉर्थ ईस्ट, उत्तरी पूर्वी भारत के असम में क्या प्रॉब्लम है, क्या बाढ़ ज्यादा आती है तो हम बाढ़ पे वहाँ पर ध्यान देंगे। हिमाचल प्रदेश में क्या रोड नहीं बन पा रही है तो हम रोड बनाने पर ध्यान देंगे, या फिर रोड बनने की वजह से वहाँ पर बहुत ज्यादा पेड़ों को काटा जा रहा है, वहाँ की जो पारिस्थितिकी तंत्र है, पर्यावरण है, उसको नुकसान पहुँच रहा है तो उसको ध्यान देंगे। केरल में क्या प्रॉब्लम है, तो यह प्रादेशिक नियोजन है। प्लानिंग के दो तरीके हैं, खंडीय नियोजन, एक एक अलग-अलग क्षेत्र पर ध्यान देना है, अलग-अलग खंड पर ध्यान देना है, और दूसरा है प्रादेशिक नियोजन, मतलब अलग-अलग प्रदेश पे हमें ध्यान देना है, अलग-अलग प्रदेश के हिसाब से हमें प्लानिंग करनी है। क्योंकि मैं एक टॉपिक करता हूँ, उसके बाद हम कुछ बातें करते हैं, इसलिए मैं पढ़ाने पर ज्यादा ध्यान देता हूँ ताकि अपना कोर्स थोड़ा सा जल्दी हो सके, और चूँकि समझना हमें ज्यादा होता है तो इसलिए पूरा ध्यान अपना पढ़ाई पर होता है। माफी चाहूँगा दोस्तों कि रिप्लाई नहीं कर पाते हैं, टॉपिक कंप्लीट हो जाए फिर हम बीच-बीच में बातें करते रहते हैं। खंडीय नियोजन की अपेक्षा प्रादेशिक नियोजन लाभकारी है, विशाल मीणा जी कह रहे हैं। सबके अपने अपने फायदे हैं, सबके अपने अपने घाटे हैं। कोई चीज परफेक्ट नहीं होती है और कोई चीज एकदम घटिया नहीं होती, सबके अपने अपने प्लानिंग है।
तो शुरुआत करते हैं खंड नियोजन और प्रादेशिक नियोजन को थोड़ा थोड़ा हम समझ लेते हैं। हालांकि हमने समझ लिया है, बुकिश लैंग्वेज में आपकी बुक में क्या भाषा लिखी हुई है उसको हम देख लेते हैं। तो चीजें तो आपको समझ में आ गई होगी कि खंड नियोजन और प्रादेशिक नियोजन क्या है, एक बार देख लेते हैं। ठीक है, पूरा फोकस हम पढ़ाई पर रखेंगे, इसी उद्देश्य के साथ हम बैठे हैं, इसी उद्देश्य की प्लानिंग करके हम आए हैं कि अच्छा उस समय चार से पांच हम क्लास लेंगे, पांच से छह अभी Mission Gyan पे क्लास लेंगे, कुछ लोग छह से सात भी क्लासेस लेते हैं। वहां से हम क्या सीखेंगे, अपनी बुक में कैसे हाईलाइट करेंगे, अपने नोट्स कैसे बनाएंगे, ये भी अपनी एक प्लानिंग है, ये भी अपना एक नियोजन है। बिल्कुल कल क्लास होगी, डेली क्लास होगी, और नहीं होगी तो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से पहले ही बता दिया जाता है। ठीक है, क्लासेस होगी, डेली क्लासेस होगी। तो खंड नियोजन में हम अर्थव्यवस्था के विभिन्न खंड या विभिन्न क्षेत्र जैसे खेती पर, कृषि पर ध्यान देंगे, सिंचाई पर ध्यान देंगे, या फिर ऊर्जा, बिजली पर ध्यान देंगे, विनिर्माण, विनिर्माण मतलब उद्योगों पर ध्यान देंगे, परिवहन पर ध्यान देंगे, संचार पर ध्यान देंगे, या अलग-अलग कौन से क्षेत्र में हम ध्यान देने वाले हैं उसे कहा जाता है खंडीय नियोजन। अलग-अलग खंड के हिसाब से हमें प्लानिंग करनी है। ठीक है, तो इन खंडों के विकास के लिए कार्यक्रम बनाकर उनको लागू किया जाता है। दूसरा है प्रादेशिक नियोजन। प्रादेशिक नियोजन क्या होता है? हर प्रदेश के जरूरतों के हिसाब से, हर क्षेत्र, हर राज्य, हर प्रदेश के हिसाब से हम प्लानिंग करें, हम नियोजन करें, उसे कहा जाता है प्रादेशिक नियोजन। तो प्रादेशिक नियोजन के अंतर्गत क्या किया जाता है? विकास के असमान प्रतिरूप से उत्पन्न प्रादेशिक असंतुलन को कम करने के लिए। भाई हम पहले भी देख चुके हैं कृषि वाले चैप्टर में कि कैसे पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश का पश्चिमी हिस्सा, यहां पर हरित क्रांति आगे बढ़ने से ये क्षेत्र तो बहुत ज्यादा विकसित हो गए, लेकिन जो दूसरे क्षेत्र है जहां पर हरित क्रांति का ज्यादा प्रभाव नहीं हुआ वो उस मामले में पिछड़े रह गए, वो उनका विकास थोड़ा पीछे रह गया। तो ये एक तरह से ये क्षेत्रीय असंतुलन पैदा हो गया, कोई आगे है कोई पीछे है। तो एक ही देश के अंदर ये क्षेत्रीय असंतुलन हो, ये अच्छी बात नहीं है। तो क्षेत्रीय असंतुलन को कम करने के लिए और संतुलन बढ़ाने के लिए ये प्रादेशिक नियोजन किया जाता है। किस प्रदेश में किस प्रकार के संसाधन उपलब्ध है, क्या कहीं पर पानी कम है, क्या कहीं पर आपके पेड़ पौधे कम है, कहीं पर बाढ़ ज्यादा आती है, उस हिसाब से हम अलग-अलग प्रदेशों के हिसाब से नियोजन करें, उसे ही कहा जाता है प्रादेशिक नियोजन। साथ ही उपलब्ध संसाधनों का उपयोग भी करने की इसमें सोची जाती है कि किस प्रदेश में ज्यादा संसाधन कौन से उपलब्ध है।
जैसे अभी हमने खनिज तथा ऊर्जा संसाधन वाले चैप्टर में देखा, पिछला चैप्टर पांचवा चैप्टर में हमने देखा कि जो झारखंड वाला क्षेत्र है, छत्तीसगढ़ वाला क्षेत्र है, उड़ीसा वाला क्षेत्र है, वहां पर आपको लोह धातु अच्छा मिल जाएगा, खनिज बॉक्साइट मिल जाएगा। तो उन क्षेत्रों में आप क्या सोच सकते हो कि हम वहां पर क्या करेंगे, उद्योग लगाएंगे, विनिर्माण उद्योग लगाएंगे, वहां पर सड़क बनाएंगे, वहां पर बिजली की अच्छी सुविधा देंगे ताकि ये उद्योग अच्छी तरीके से काम कर सके। तो इसे ही कहा जाता है प्रादेशिक नियोजन। हर प्रदेश की जरूरतों के हिसाब से, हर प्रदेश की ताकत के हिसाब से वहां पर प्लानिंग करना, उसे कहा जाता है प्रादेशिक नियोजन। तो नियोजन करने के हमारे पास दो तरीके हैं। एक एक राज्य को देखेंगे तो समय ज्यादा जाएगा। यदि हम जैसे शिक्षा पर विशेष ध्यान देंगे तो पूरे देश में शिक्षा व्यवस्था में एक साथ सुधार होगा। बिल्कुल प्रवीण कुमार यादव जी, देखो आप लोग सोच रहे हो, ये बहुत अच्छी बात है ना। आप ना सिर्फ यहाँ पर थ्योरी पढ़ रहे हो, ना केवल आप एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो, बल्कि आप खुद से भी सोच रहे हो। बस अपनी पढ़ाई का ये ही मकसद है कि जो भी चीजें हम देखें उसकी वजह से हम सोच पाए कि अच्छा ये बात है, हम सोच पाए, ठीक है, ना सिर्फ एग्जाम के लिए बल्कि हम अपनी डेली लाइफ में भी इन चीजों को उतार सके, सोच पाए। इसीलिए मैंने पहले भी बताया था कि आपको न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए, सारी चीजें नहीं, 15-20 मिनट आप न्यूज़पेपर पढ़ो, उसमें भी जो एक्सीडेंट वाली खबर आती है, चोरी वाली खबर आती है, उनसे भी सीखने को मिलता है, लेकिन उन पे ज्यादा ध्यान नहीं देना है। जो पॉलिटिकल खबरें आती हैं उन पे ध्यान नहीं देना है। विकास के क्षेत्र में क्या हो रहा है, साइंस के क्षेत्र में क्या हो रहा है, चंद्रयान 3 क्या है, आदित्य एल वन मिशन क्या है, ये थोड़ी थोड़ी आप जानकारी रखिए ताकि आपका जो ये हम पढ़ रहे हैं, किताबों में जो हम चीजें पढ़ रहे हैं, उससे वहां कनेक्ट कर पाओ, ठीक। बहुत बढ़िया भाई। कैमरॉन जैक्सन जी कह रहे हैं गौतम अडानी प्रसिद्ध बिजनेस टाइकून गौतम अडानी ने अपनी कॉलेज की शिक्षा पूरी नहीं की, लेकिन उनकी संपत्ति करीब 11-12 अरब डॉलर आंकी गई है और भारत के सबसे बड़े बंदरगाह मुद्रा पोर्ट के मालिक है। कैमरॉन जैक्सन जी अच्छी बात कह रहे हैं। शिक्षा का कहीं ना कहीं रोल होता है, ठीक है। किसी को शिक्षा नहीं मिलती है, किसी के घर में कुछ और परिस्थिति आती, अगर हमें शिक्षा मिलती है तो हमें उसे जरूर ग्रहण करना चाहिए। हमें रटने पे, फैक्ट पे नहीं, बल्कि अपने दिमाग के स्तर को बढ़ाने पर ध्यान देना चाहिए। विशाल चौधरी जी कह रहे हैं संसद टीवी बिल्कुल देख सकते हैं, समय हो तो आप संसद टीवी भी देख सकते हो। बहुत सारी चीजों की जानकारी होगी तो आप अच्छे बिजनेसमैन भी बन पाओगे, ठीक। जिस क्षेत्र में भी आप जाना चाहते हो, अगर उस क्षेत्र की जानकारी होगी, चाहे वो बुक से मिले, चाहे आपको अखबारों से मिले, वीडियो के माध्यम से मिले, हमें लेनी चाहिए। वो सारे ही शिक्षा के माध्यम ही है।
तो हमने जैसा कि देखा था कि ये जो प्लानिंग कमीशन था, योजना आयोग था, ये एक तरीके से जब शुरू हुआ तब ये केंद्रीय नियोजन करता था, मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट ही पूरे देश के लिए नियोजन कर देती थी, प्लानिंग कर देती थी कि हाँ हम ऐसी चीजें करने वाले हैं, जो कि समय के साथ साथ पता चला कि ज्यादा सक्सेसफुल नहीं रहा, उसको ज्यादा सक्सेस नहीं मिल पाई। क्या आप बता सकते हैं कि केंद्रीय नियोजन को ज्यादा सक्सेस नहीं मिल पाई, क्यों? भाई एक तो केंद्रीय नियोजन मतलब कि सब जने ऑफिस में बैठकर मीटिंग करके एक ही तरह का नियोजन, एक ही तरह की प्लानिंग का ढांचा बना दे, लेकिन हर क्षेत्र की अपनी अलग-अलग जरूरतें होती है। कहीं ज्यादा पानी है तो कहीं कम पानी है, तो हमें ज्यादा पानी वाले क्षेत्र से कम पानी वाले क्षेत्र में पानी पहुंचाने के बारे में सोचना चाहिए, न कि सेंटर में बैठकर प्लानिंग कर ले कि हाँ सब जगह पानी पहुंचा दो। तो जिस क्षेत्र में ज्यादा पानी है वहां पर भी पानी पहुंचाया जा रहा है, जिस क्षेत्र में कम पानी है वहां पर भी पानी पहुंचाया जा रहा है, और दोनों बराबर पहुंचाया जा रहा है, जो कि सही तरीके की रणनीति नहीं है। तो जब प्लानिंग कमीशन योजना आयोग शुरू में बना तब हमारा ध्यान केंद्रीय नियोजन पे था, लेकिन समय के साथ धीरे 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 हम क्षेत्रीय नियोजन की तरफ आगे बढ़ने लगे। अभी हम देखेंगे क्षेत्रीय नियोजन कैसे हम देख सकते हैं। सर मैं क्या करूं कि मुझे याद हो जाए? मैं पहले भी बात बता चुका हूं कि अब याद करने पर फोकस मत कीजिए, आप समझने पे फोकस कीजिए। आपको याद नहीं करना है, पहली दफा याद नहीं होगा और पहली दफा आपको समझने पे कोशिश करना चाहिए। जैसे कि अभी मैं बोलूं कि नियोजन क्या है, तो आपको याद किया हुआ याद नहीं होना चाहिए, बल्कि आपकी अपनी समझ विकसित होनी चाहिए कि अच्छा नियोजन मतलब प्लानिंग, ये ये चीजें हैं। याद करने के लिए पहले आप में समझ होनी चाहिए, तब जाके आप आसानी से चीजों को याद कर पाओगे, ऑटोमेटिकली वो चीजें याद हो जाएगी। तो याद पे नहीं, समझ पे विकसित करें। इससे एक दो तीन फायदे होंगे। एक तो आपके दिमाग पे बर्डन कम आएगा, ठीक है। आप याद करते हो तो आपको पढ़ाई में अनइंटरेस्ट लगता है, मजा नहीं आता है पढ़ाई में, छोड़ने की इच्छा करती है। लेकिन आप समझोगे तो आप सोचोगे अच्छा ऐसा भी होता है, ऐसी भी चीज है, इसके बारे में और पढ़ लेते हैं, तो ये चीजें आपको इंटरेस्ट डेवलप करेगी। और दूसरी समझने की यह है कि आपका जो फ्यूचर, जब आप ग्रेजुएशन करने जाओगे, मास्टर्स करने जाओगे या कंपटीशन एग्जाम दोगे, आईएएस, आरएस या अलग-अलग चीजों में भी जाओगे, तो ये समझा हुआ आपको तब काम आएगा। आप याद कर लोगे तो आप एग्जाम तक भी याद नहीं रख पाओगे, आज याद रखोगे कल भूल जाओगे, ठीक है। तो याद करना, याद किसी को नहीं होता है, बिना समझे याद किसी को नहीं होता है, ठीक है। बिल्कुल विवेक यादव जी कह रहे हैं मैं बिहार बोर्ड से हूं, भाई स्वागत, स्वागत है आपका। ठीक है, आप उन उन चीजों को पढ़ सकते हैं जो आपके बिहार बोर्ड में है। हालांकि एनसीईआरटी तो पूरे ही भारत में लागू है और अधिकतर राज्य सरकारों ने एनसीईआरटी की book as it is copy कर ली है, तो बिहार बोर्ड में हो सकता है एनसीईआरटी की बुक ही चलती हो। इंग्लिश की क्लासेज रिकॉर्डेड वीडियोस अवेलेबल है, आप अच्छे से देख सकते हो, बहुत अच्छी क्वालिटी में है। निशा सैनी जी पूछ रहे हैं।
ठीक है, तो हमने देखा था कि योजना आयोग जब 1950 में बना तब उसका केंद्रीय नियोजन पे ध्यान था, समय के साथ धीरे-धीरे वो क्षेत्रीय नियोजन पर आया। लेकिन 2015 में माननीय श्री मुख्य, अ, नरेंद्र मोदी जी ने, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने इस योजना आयोग को हटाकर इसके स्थान पर एक नीति आयोग बना दिया। नीति आयोग, आपने नाम सुना होगा, नीति आयोग, जो कि नीति बनाता है, प्लानिंग करता है, लेकिन इसके काम करने का तरीका अलग है नीति आयोग का। ये नीति आयोग क्या काम करता है? ये केंद्र तथा राज्य सरकारों को युक्तिगत और तकनीकी सलाह देता है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट को भी तकनीकी सलाह देता है और स्टेट गवर्नमेंट, हर राज्य सरकारों को भी ये तकनीकी सलाह देता है कि अच्छा आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप ऐसे कीजिए, ऐसी प्लानिंग कीजिए। प्लानिंग कमीशन, योजना आयोग जो था, जो कि 1950 में बना था और 2015 में खत्म हो गया, उसका मेन काम था पैसा आवंटन करना। एक तरीके से ये पैसा आवंटन करता था कि अच्छा राजस्थान गवर्नमेंट आप इतना पैसा ले लो, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट आप इतना पैसा ले लो और इस तरह से आप काम करो। लेकिन ये नीति आयोग पैसा आवंटन का काम नहीं करता है, बल्कि ये स्ट्रेटेजिक प्लानिंग करता है, बहुत युक्तिगत प्लानिंग करता है कि अच्छा ये ये प्रॉब्लम आ रही है तो हम ये ये कर सकते हैं। पैसे की बात थोड़ी इसमें कम है। साथ ही ये पंचवर्षीय योजना नहीं बनाता है, बल्कि इसने कुछ 3 साल का, 7 साल का, 15 साल का ऐसे करके इन्होंने प्लानिंग बनाया है और एक डॉक्यूमेंट रिलीज किया कि अच्छा हम देश को 15 साल बाद ऐसे देखना चाहते हैं। तो ये केंद्रीय और राज्य सरकारों को युक्तिगत और तकनीकी सलाह देता है। सरकारों द्वारा कौन-कौन से प्रोग्राम चलाए जा रहा है उसके मॉनिटरिंग भी करता है कि अच्छा आप ये प्रोग्राम चला रहे हो तो हम देखेंगे कि इसका रिजल्ट क्या आ रहा है। हम सिर्फ प्रोग्राम चलाएँगे ही नहीं बल्कि उसका रिजल्ट भी देखेंगे। भाई बिल्कुल जरूरी है, आप कुछ काम कर रहे हो तो आपको पता भी होना चाहिए कि उसका क्या रिजल्ट आ रहा है। तो तकनीकी सलाह देता है। साथ ही भारत के आर्थिक नीति निर्माण में राज्यों की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए इसे स्थापित किया गया था। भारत के आर्थिक विकास में राज्य अपना क्या-क्या योगदान दे सकते हैं, हर राज्य अपनी कैपेसिटी के हिसाब से, अपने उपलब्ध संसाधनों के हिसाब से भारत के आर्थिक विकास में किस तरह से सहयोग दे सकते हैं, आपस में कैसे कोऑर्डिनेट कर सकते हैं, इन सब चीजों का ध्यान रखता है ये नीति आयोग। नीति आयोग पंचवर्षीय योजना नहीं बनाता है। तो समय के साथ जैसे हमने देखा कि ये योजना आयोग ने केंद्रीय नियोजन को छोड़कर ये बढ़ा क्षेत्रीय नियोजन की तरफ, कि हर क्षेत्र में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, केरल में, उत्तराखंड में, असम में, मणिपुर में, सिक्किम में, इन जगहों में, इन क्षेत्रों में क्या-क्या प्रॉब्लम है, उनकी ताकत क्या है, उनके पास क्या संसाधन अवेलेबल है, उसके हिसाब से प्लानिंग करेंगे। तो हम केंद्रीय नियोजन की से लेके क्षेत्र नियोजन की तरफ बढ़े। और क्यों, इसका उद्देश्य क्या था? क्षेत्रीय और सामाजिक भिन्नता को दूर करने के लिए।
बिहार और पंजाब में ज्यादा गैप न रहे, ज्यादा भिन्नता न रहे, एक ज्यादा, एक राज्य ज्यादा अमीर बन जाए और दूसरा जो राज्य है वो एकदम ही पिछड़ा रह जाए। यहां पर बहुत अच्छी शिक्षा और स्वास्थ्य उपलब्ध हो और यहां पर शिक्षा और स्वास्थ्य के एकदम कम संसाधन उपलब्ध हो, ऐसा ना हो। इस भिन्नता को दूर करने के लिए हम क्षेत्रीय नियोजन की तरफ बढ़े। अब इस क्षेत्रीय नियोजन के भी दो आ, मतलब तरीके हैं कि ऐसे हम क्षेत्रीय नियोजन कर सकते हैं। एक तो क्षेत्र के हिसाब से और एक समूह के हिसाब से। क्षेत्र के हिसाब से कैसे? जैसे कि किसी राज्य में, जैसे कि राजस्थान है, तो राजस्थान में सूखाग्रस्त क्षेत्र जो आ, अपना रेगिस्तान वाला क्षेत्र है, जहां पर पानी की कमी है, जहां पर वनस्पति की कमी है, खेती नहीं हो सकती है, उसके लिए अलग से प्लानिंग बनाओ। तो इसके लिए सूखाग्रस्त क्षेत्र विकास कार्यक्रम चलाया गया। और दूसरा प्रकार है, इसके बारे में हम डिटेल में हमें इस चैप्टर में इसी चीज के बारे में पढ़ना है कि ये लक्ष्य क्षेत्र क्या है और लक्ष्य क्षेत्र के अंतर्गत किस किस प्रकार के प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं। पॉलिटिकल की क्लास कब होती है सर? पॉलिटिकल के रिकॉर्डेड वीडियोस अवेलेबल है, बहुत अच्छी क्वालिटी के अवेलेबल है, बहुत अच्छे से आसानी से आपको समझ में आ जाएंगी चीजें, तो आप रिकॉर्डेड वीडियोस देख सकते हो। ठीक है, तो इस क्षेत्रीय नियोजन के भी दो तरीके, लक्ष्य क्षेत्र और लक्ष्य समूह। लक्ष्य क्षेत्र मतलब क्षेत्र कैसे है, क्या सूखा क्षेत्र है, क्या पर्वतीय क्षेत्र है, क्या ऐसा क्षेत्र है जहां पर कमांड एरिया हम बना सकते हैं। क्या होता है कमांड एरिया हम अच्छे से समझेंगे। तो क्षेत्र के हिसाब से, क्षेत्र में भी उप क्षेत्र के हिसाब से प्लानिंग की जाए, उसे कहा जाता है लक्ष्य क्षेत्र नियोजन। दूसरा है लक्ष्य समूह। समूह मतलब कि किसानों के लिए क्या काम किया जाए, उद्योगों के लिए क्या काम किया जाए। किसानों में भी जो छोटे किसान हैं, जो सीमांत किसान हैं, उनके लिए किस कर, किस प्रकार के प्लानिंग कर सके, किस प्रकार के हम नियोजन कर सके, ये इसके अंतर्गत आता है। तो क्षेत्रीय नियोजन के भी दो तरीके हैं, एक तो लक्ष्य क्षेत्र और दूसरा है लक्ष्य समूह। क्षेत्र में सूखा क्षेत्र है, पहाड़ी क्षेत्र है, कैसा एरिया है उसके हिसाब से प्लानिंग की जाए। और लक्ष्य समूह में समूह कैसा है, लोग कैसे हैं, किसान है, उद्योगपति है, किसान है तो क्या सीमांत किसान है या छोटे किसान है, उसके हिसाब से नियोजन किया जाए। तो इस चैप्टर में हमें मुख्य रूप से ये लक्ष्य क्षेत्र वाले हिस्से देखने हैं। लक्ष्य क्षेत्र में आपको एक तो सूखाग्रस्त क्षेत्र, एक पहाड़ी क्षेत्र, एक आदिवासी क्षेत्र, ऐसे करके हमें तीन चार पॉइंट कवर करने हैं। इकतीस मार्च, सिंस when is sociology, सही है सर। तो एक एक करके हम दोनों को देखते हैं, लेकिन हमें इस चैप्टर में मुख्य रूप से लक्ष्य क्षेत्र नियोजन के बारे में ही समझना है। तो अब लक्ष्य क्षेत्र नियोजन शुरू करने से पहले दोस्तों मैं तीस सेकंड का समय लूंगा, पानी पी लेता हूं।
Twelfth class, twelfth class के लिए अभी हिस्ट्री की और Geography की लाइव क्लास चल रही है। Geography का समय होता है 4 से 5 और हिस्ट्री की क्लास होती है 5 से 6, डेली होती है संडे को छोड़कर। तो अभी ये लाइव क्लासेस चल रही है। बाकी पॉलिटिकल साइंस और इकोनॉमी के रिकॉर्डेड वीडियोस अवेलेबल है, प्लेलिस्ट बनी हुई है, यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और Mission Gyan के ऐप के थ्रू भी आप अलग-अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां जाकर आप अच्छे से देख सकते हो। हिंदी साहित्य, सोशोलॉजी, इनकी क्लासेस अभी कोई प्लानिंग नहीं है, जब भी होगा आपको वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा। थोड़ा सा कम चांस है। और क्या पूछ रहे हैं आप? हिंदी साहित्य की क्लासेस का भी, अ, ज्यादा, अ, मतलब प्लानिंग नहीं है, तो कम चांसेस है। ठीक है, शुरू करते हैं लक्ष्य क्षेत्र नियोजन को देखना। क्षेत्र नियोजन का पहला प्रकार है लक्ष्य क्षेत्र नियोजन। क्षेत्रीय और सामाजिक विषमताओं की प्रबलता को नियंत्रित करने के लिए, तो ये क्षेत्रीय नियोजन का एक प्रकार है। तो क्षेत्र नियोजन का प्रमुख उद्देश्य क्या है कि अलग-अलग क्षेत्रों की जो असमानता है, जो भिन्नता है, कोई ज्यादा आगे निकल गया कोई क्षेत्र या कोई राज्य ज्यादा आगे निकल गया और कोई राज्य बहुत पिछड़ा रह गया, इसमें थोड़ा धीरे-धीरे करके हम बैलेंस बना पाए। क्षेत्र नियोजन का यही उद्देश्य है। तो क्षेत्र नियोजन का जो पहला प्रकार है लक्ष्य क्षेत्र नियोजन, उसका भी यही उद्देश्य होगा कि कैसे हम क्षेत्रीय और सामाजिक विषमताओं की जो प्रबलता है, ये जो विषमता और ज्यादा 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 मजबूत होती जाती है, उसको धीरे-धीरे हम नियंत्रित कर सके, वो ज्यादा मजबूत ना हो, मतलब कि हम बैलेंस कर पाए। इसके उद्देश्य से लक्ष्य क्षेत्र तथा लक्ष्य समूह जैसे कार्यक्रम को लागू किया गया था। जब प्लानिंग कमीशन आए तो उन्होंने इस तरह के प्रोग्राम लाए थे। सुशीला प्रजापति जी, आप क्या पूछ रहे हैं? आप जो भी कमेंट करते हैं, बाकी स्टूडेंट्स के भी कमेंट आते हैं तो आ, बाकी कमेंट मिस हो जाते हैं, ऊपर चले जाते हैं। ठीक है, तो लक्ष्य क्षेत्र और लक्ष्य समूह इस तरह के प्रोग्राम चलाए गए योजना आयोग द्वारा। जैसे कि हमने देख लिया सूखाग्रस्त, सूखाग्रस्त क्षेत्र विकास कार्यक्रम, ये किसके अंतर्गत आ जाएगा? ये लक्ष्य क्षेत्र के अंतर्गत आ जाएगा। दूसरा है पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम, ये किसके अंतर्गत आ जाएगा? ये लक्ष्य क्षेत्र कार्यक्रम के अंतर्गत आ जाएगा। आठवीं पंचवर्षीय योजना में, आठ वर्ष, आठवीं पंचवर्षीय योजना कौन सी हो जाएगी? पहली कब थी? 1951 से लेके 1956, दूसरी 1956 से लेके 1961, फिर तीसरी 1961 से लेके छियासठ, फिर छियासठ से लेके 69 के बीच में कुछ प्रॉब्लम हुई और अलग प्रकार की उसमें प्लानिंग चली। फिर वापस से फोर्थ आई 69 से लेके 74, चौहत्तर तक, और इस प्रकार बीच बीच में पंचवर्षीय योजना कुछ और बीच में भी गैप आए और एक एक करके नई नई पंचवर्षीय योजना आती गई। तो इस आठवीं पंचवर्षीय योजना, आठवीं पंचवर्षीय योजना कब आई? उन्नीस सौ बानवे से लेके उन्नीस सौ संतानवे के बीच में जो योजना पंचवर्षीय योजना चली वो आठवीं पंचवर्षीय योजना है। तो आठ आठवीं पंचवर्षीय योजना में पर्वतीय क्षेत्र और उत्तर पूर्वी राज्यों पर ज्यादा ध्यान दिया गया। पर्वतीय क्षेत्र कौन से होते हैं? जैसे कि हिमालय जिन जिन राज्यों में है, या साउथ में भी बहुत सारे जो पर्वतीय क्षेत्र है, पश्चिमी घाट वाले, पूर्वी घाट वाले, आपने इलेवेंथ क्लास में देखा होगा, इन क्षेत्रों के विकास के लिए प्रोग्राम चला। सर जी आप पढ़ा रहे हो, आपके साथ साथ नोट्स बना ले क्या? मैं पहले कहूंगा कि आप चीजें समझें, ठीक है। दूसरी बार आप वापस वीडियोस देख सकते हैं, ये हमेशा रहेंगे वीडियो, तो दूसरी बार में आप नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। साथ साथ नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, आप पेन लेके थोड़ा थोड़ा पॉइंट, एक एक पॉइंट लिख सकते हैं, ठीक है। जो जो नाम आपको याद रखने हैं वो लिख सकते हो, ठीक है। तो नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है। आशा पंडित जी कह रहे हैं कि चैप्टर टू से, चैप्टर टू से नोट्स एक दो दिन में आपके डल जाएंगे, टू थ्री फोर फाइव इनके नोट्स जल्दी ही डल जाएंगे। हाँ जी, हिमालय क्षेत्र, तो ये जो हिमालय वाला क्षेत्र है, जम्मू कश्मीर वाला क्षेत्र है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड वाला क्षेत्र है, सिक्किम वाला क्षेत्र है, या उत्तर पूर्वी भारत के जो राज्य है, उन क्षेत्रों के विकास के लिए ये पर्वतीय क्षेत्रों, पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम चलाए गए आठ, आठवीं पंचवर्षीय योजना में। उत्तर पूर्वी राज्यों के विकास के लिए प्रोग्राम चलाए गए। जनजातीय और पिछड़े क्षेत्रों में अवसंरचना को विकसित करने के लिए विशेष क्षेत्र योजना को तैयार किया गया। ये अवसंरचना क्या होती है? अवसंरचना मतलब कि अवसंरचना मतलब जैसे कि रोड बनाना है या स्कूल्स बनानी है, स्कूल की बिल्डिंग बनानी है, हॉस्पिटल की बिल्डिंग बनानी है, या पुल बनाने हैं, या फिर रेलवे मार्ग बनाने हैं, ये अवसंरचना के अंतर्गत आ, आ गया, इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत आ गया। किसी भी प्रकार की कोई संरचना बनाना ये अवसंरचना आ गया। तो ये जो पिछड़े क्षेत्र है या जनजातीय क्षेत्र है, जनजातीय क्षेत्र जहां पर आदिवासी लोग ज्यादा रहते हैं, तो उन क्षेत्रों में अवसंरचना को विकसित करने के लिए, ताकि उन्हें भी बहुत सारी सुविधाएं उपलब्ध हो सके, इसके लिए अलग-अलग प्रकार के प्रोग्राम चलाए गए। विशिष्ट क्षेत्र योजना को तैयार किया गया योजना आयोग द्वारा। प्रथम, प्रथम पंचवर्षीय योजना में कृषि और दूसरी पंचवर्षीय योजना में उद्योगों पर ज्यादा ध्यान दिया गया। और अब तक कुल बारह पंचवर्षीय योजना चल चुकी है और बारह के बाद कोई पंचवर्षीय योजना नहीं आई।
तो आठवीं पंचवर्षीय योजना में ये पर्वतीय क्षेत्र, ये जनजातीय क्षेत्रों में अवसंरचना और ऐसे ही अलग अलग प्रकार की योजनाएँ अलग अलग प्रकार की प्लानिंग की गई। अब चतुर्थ और पंचम पंचवर्षीय योजना, चतुर्थ पंचवर्षीय योजना और पंचम पंचवर्षीय योजना कौन कौन से साल में ये आई थी? चौथी पंचवर्षीय योजना आई थी उन्नीस सौ उनहत्तर से लेके उन्नीस सौ चौहत्तर और पांचवी पंचवर्षीय योजना आई उन्नीस सौ चौहत्तर से लेके उन्नीस सौ उनासी। हालाँकि यहाँ पर गवर्नमेंट चेंज हो गई थी, इसलिए ये पंचवर्षीय योजना चार सालों तक ही चली। प्लानिंग थी, शुरू हुई तब कहा गया कि उन्नीस सौ चौहत्तर से लेके उन्नीस सौ उनासी तक चलेगी, लेकिन गवर्नमेंट चेंज होने की वजह से ये इठहत्तर तक ही चल पाई। तो ये चौथी और पांचवी पंचवर्षीय योजना के साल के ड्यूरेशन हमें पता होने चाहिए। तो चौथी और पांचवी पंचवर्षीय योजना की एक प्रमुख विशेषता थी कि प्रादेशिक और क्षेत्रीय स्तर पर योजनाओं को निर्माण कर किया जाने लगा। पहले क्या था? केंद्रीय प्लानिंग थी, केंद्रीय नियोजन था, लेकिन ये चौथी और पांचवी पंचवर्षीय योजना में हम धीरे धीरे प्रादेशिक और क्षेत्रीय स्तर पर योजनाएँ बनाए लगे कि इस क्षेत्र में ये चीज की प्रॉब्लम है तो ये योजना बनाई जाए, उस क्षेत्र में ये प्रॉब्लम है तो उस तरह की योजनाएँ बनाई जाए, पर्वतीय क्षेत्रों में क्या किया जाए, सूखा क्षेत्रों में क्या किया जाए, जनजातीय क्षेत्रों में क्या किया जाए, इस तरह की प्लानिंग करने के लिए ये चौथी और पांचवी पंचवर्षीय योजना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वंशीय पक्काराम जी कह रहे हैं दोस्तों पीडीएफ नोट्स में कोई अंतर नहीं है, पीडीएफ उस फॉर्मेट को कहते हैं, ठीक है, पीडीएफ उस फॉर्मेट को कहते हैं और नोट्स चीज है ना, कोई अंतर नहीं है, ठीक है। पीडीएफ पेज को कहते हैं, जैसे वर्ड डॉक्यूमेंट क्या होता है, पीडीएफ क्या होता है, पीपीटी क्या होती है, ये उसका फॉर्मेट है और नोट्स उसमें जो लिखा गया है वो नोट्स है। आप इस प्रकार की चीजों में ना उलझें, दोनों सेम चीज है, ठीक है। पीडीएफ में नोट्स बने हुए होते हैं, पीडीएफ में नोट्स बने हुए होते हैं। जैसे कि कागज और नोट्स में क्या अंतर है, कागज जिस पे लिखा जा रहा है और नोट्स जो हम लिख रहे हैं, वैसा ही पीडीएफ है। पीडीएफ वो जो पेज आ रहा है आपको ऑनलाइन वो पीडीएफ है और उसमें जो लिखा जा रहा है वो नोट्स है, दोनों एक ही चीज है। वंशी पकाराम जी कंफ्यूज ना हो, दोनों एक ही चीज है, ठीक है, आप इतना समझ लीजिए। तो चौथी और पांचवी पंचवर्षीय योजना में हम क्षेत्रीय और प्रादेशिक स्तर पर योजनाओं को निर्माण करने पर ज्यादा ध्यान देते रहे, जैसे कि पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम, ठीक है, जैसे कि पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम, जो पर्वतीय क्षेत्र है उनकी प्रॉब्लम अलग होती है, वहां पर रोड बनाना बहुत मुश्किल होता है, अलग-अलग अवसंरचना बनानी, अलग-अलग तरह का प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना बहुत मुश्किल होता है, तो वहां पर कैसे विकास किया जाए इसके लिए अलग से प्रोग्राम बनाया गया पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम। इसमें देश में जितने भी पर्वतीय क्षेत्र है उनको कैसे टैकल किया जाएगा, इसी एक कार्यक्रम के अंतर्गत इन सब पर ध्यान दिया जाएगा। जनजातीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम, जिन जिन क्षेत्रों में आदिवासी या जनजातीय लोग ज्यादा हैं उनकी अपनी एक समस्या होती है, उनकी अपनी अपनी प्रॉब्लम्स होती है, तो उनको कैसे हम एड्रेस करेंगे, उनके विकास के लिए हम कैसे आगे बढ़ेंगे, इसके लिए पूरे देश के लिए एक जनजातीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम लॉन्च किया गया था। सूखा प्रवण क्षेत्र विकास कार्यक्रम, जिन क्षेत्रों में सूखा ज्यादा पड़ता है, या तो बारिश कम है या फिर नदियां नहीं है उन क्षेत्रों में, तो उन क्षेत्रों के लिए कैसे आगे बढ़ेंगे, उन क्षेत्रों का विकास कैसे करेंगे, उन क्षेत्रों की प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करेंगे, इसके लिए अलग प्रोग्राम चलाया गया सूखा प्रवण क्षेत्र विकास कार्यक्रम। इसी प्रकार अलग-अलग प्रोग्राम जैसे कि मरुस्थल विकास कार्यक्रम, कमांड क्षेत्र विकास कार्यक्रम, नदी बेसिन विकास कार्यक्रम, महानगरीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम, द्वीप प्रदेशों का विकास कार्यक्रम। मतलब कि ये चौथी और पांचवी पंचवर्षीय योजना में हम केंद्रीय नियोजन की बजाय अब क्षेत्रीय और प्रादेशिक नियोजन की तरफ आगे बढ़ने लगे। देश में जितने भी पर्वतीय क्षेत्र है उसके लिए अलग प्रोग्राम, जितने भी सूखे क्षेत्र है उसके लिए अलग प्रोग्राम, जो भी जनजातीय क्षेत्र है उसके लिए अलग प्रोग्राम चलाए जाने लगे। एक एक करके हमें मुख्य रूप से तीन चार कार्यक्रमों के बारे में देखना है। पहला कार्यक्रम है पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम। नाम से ही समझ में आता है कि देश में जहां जहां पर पर्वतीय क्षेत्र है, जहां जहां पर पहाड़ पर्वत है, उन क्षेत्रों की समस्याओं को निपटाने के लिए, उन क्षेत्रों का विकास करने के लिए यह कार्यक्रम चलाया गया। तो देश में 17% भूभाग पहाड़ी क्षेत्र है, पूरा 100% हो गया, इसका करीब 15 से 17% भाग पहाड़ी क्षेत्र है तथा यहां 11% जनसंख्या निवास करती है। ये सब आंकड़े हमारी बुक में नहीं है, एक्स्ट्रा आंकड़े हो सकते हैं, आपको ध्यान याद रखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप चीजें समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। हो सकता है नई वाली बुक में ये आंकड़े ना हो, तो आप इनको चीजें समझने की कोशिश कीजिए, सिर्फ समझ बढ़ाने के लिए है आपके, ठीक है। तो आंकड़ों पे आपको टेंशन नहीं लेना है। मैं पहले भी बता चुका हूं कि डेटा है, आंकड़े हैं, जो याद करने वाली चीजें हैं उन पे अभी ध्यान नहीं देना है, अपने समझ पे विकसित करना है कि अच्छा पहाड़ी क्षेत्रों के लिए प्रोग्राम है, कितने पहाड़ है, करीब 17% भूभाग पे पहाड़ी है, मतलब इतने ज्यादा पहाड़ है भारत में, ठीक है। तथा यहाँ 11% जनसंख्या निवास करती है। भारत में 100% जगह है, ठीक है, भारत में 100% जगह है, उसमें 17% ये हम ठीक है, ये एक रफ मैप बना दिया हमने। तो कहां कहां पे पहाड़ है? ये यहां पर पूरा हिमालय है, ये पूरा हिमालय है। आपने इलेवेंथ क्लास में अच्छे से देखा होगा कि हिमालय किन किन क्षेत्रों में है। यहां पर आपको पश्चिमी घाट नामक पहाड़ियां मिल जाएगी। यहां पर भी पूर्वी घाट नामक पहाड़ियां हैं जो कि टूटी फूटी है। यहां पर सतपुड़ा है, विंध्याचल है, ये अरावली पर्वतमाला है, इधर भी बहुत सारी पहाड़ियां हैं। तो ये पूरा पहाड़ी क्षेत्र भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना है? सत्रह प्रतिशत है। और इसमें जनसंख्या कितनी निवास करती है? पूरे भारत में सौ प्रतिशत जनसंख्या है तो उसकी ग्यारह प्रतिशत जनसंख्या इन पहाड़ी क्षेत्रों में निवास करती है। मतलब कि इन पहाड़ी क्षेत्रों का इतना ज्यादा योगदान है और इन पहाड़ी क्षेत्रों का विकास करना बहुत ज्यादा जरूरी है। इतनी ज्यादा जनसंख्या यहां रहती है। साथ ही ये थोड़े से फ्रिजाइल क्षेत्र है, यहां पर दुर्घटनाएं ज्यादा होती है। तो देश में सत्रह प्रतिशत भूभाग पहाड़ी क्षेत्र है और यहां ग्यारह प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। इनमें भी हम दो क्षेत्रों को अलग-अलग प्रकार से देख सकते हैं। पहला तो है पूरा ही राज्य हमने ले लिया, जैसे कि अपना ये जम्मू कश्मीर वाला क्षेत्र है, तो यहां पर अधिकतर क्षेत्र पहाड़ी क्षेत्र है। नीचे हिमाचल प्रदेश वाला क्षेत्र है, उत्तराखंड वाला क्षेत्र है, ये मैक्सिमम पहाड़ी क्षेत्र है, अधिकतर ये पहाड़ी क्षेत्र है। इसलिए इन पूरे राज्यों पर, राज्यों को ही पहाड़ी राज्य मानकर इनके विकास के लिए अलग प्रोग्राम चलाया गया। तो ऐसे क्षेत्र दो प्रकार के हैं, एक तो संपूर्ण राज्य का निर्माण करते हैं और एक अलग-अलग राज्यों में अगर कुछ छोटे-मोटे पहाड़ है तो उन पे अलग से ध्यान दिया गया है। तो पहला है संपूर्ण राज्य और दूसरा है किसी राज्य के कुछ भूभाग। संपूर्ण राज्य में कौन-कौन आते हैं? जैसे कि पूर्वोत्तर के राज्य। पूर्वोत्तर भाई हमने भारत और वर्ल्ड के मैप करीब डेढ़ सौ से दो सौ बार से ज्यादा किए, तो आपको इमेजिन होने लग गया होगा कि ये पूर्वोत्तर वाला कौन सा क्षेत्र है। ये पूर्वोत्तर वाला भारत का ये उत्तर पूर्व वाले जो राज्य है, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ये वाले क्षेत्र हैं, अधिकतर ये पहाड़ी क्षेत्र हैं, तो इनको इस प्रोग्राम के अंतर्गत शामिल किया गया है। जैसे जम्मू कश्मीर वाला एरिया है, हालांकि जम्मू कश्मीर अब राज्य नहीं रहा है, ये केंद्र शासित प्रदेश हो गया है, लेकिन फिर भी पूरे ही जम्मू कश्मीर को इस पहाड़ी क्षेत्र विकास कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल किया गया है। जैसे हिमाचल प्रदेश है, कहां है हिमाचल प्रदेश? यहां हिमाचल प्रदेश है। इसके अलावा उत्तराखंड वाला क्षेत्र है, इन क्षेत्रों को इस पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल किया गया है। और ऐसे राज्य भी है जिनमें पूरे में पहाड़ी नहीं है, उनके कुछ भाग ही है जहां पर पहाड़ियां हैं जो पर्वतीय क्षेत्र है, जैसे कि असम का कार्बी एंगलोंग और उत्तरी कछार जिला। असम कहां है? ये आपका असम हो गया। तो असम में कार्बी एंगलोंग नामक पठार पहाड़ी क्षेत्र है, तो उस क्षेत्र के लिए अलग से प्रोग्राम पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम। इसके अलावा पश्चिमी बंगाल का दार्जिलिंग जिला, यहां पर भी पहाड़ियां हैं, दार्जिलिंग नाम सुना होगा आपने, चाय वहां पर अच्छी खासी पैदा होती है, पूरे वर्ल्ड में फेमस है। तो दार्जिलिंग वाले क्षेत्र में आपको पहाड़ियां मिल जाएगी, तो उन क्षेत्रों के लिए आपको पर्वतीय क्षेत्र अलग से विकास कार्यक्रम देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा पहाड़ी क्षेत्रों का विस्तार नीचे दक्षिणी राज्यों में भी है। इस मैप पर हमने देखा कि ये दक्षिणी राज्यों में है, आपका महाराष्ट्र वाला क्षेत्र, कर्नाटक वाला, तमिलनाडु, केरल, इधर आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, इन क्षेत्रों में भी आपको बहुत ज्यादा पहाड़ी क्षेत्र देखने को मिल जाएंगे। तो इनके लिए भी ये पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम लागू किया गया, ये चौथी और पांचवी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत। ठीक है, तो आज की क्लास में हम इतना ही समझेंगे। करना क्या है आपको, आज जो भी चीजें पढ़ी हैं आज ही रिवाइज करके उनको कंप्लीट कर ले, ताकि कल हमें भार ना आए, क्योंकि आज हमने वीडियो में पढ़ लिया तो अब रिवाइज करने में आसानी होगी, जल्दी से रिवाइज हो जाएगा। तो रिवाइज करके आप फिर खेलिए, कूदिए, मनोरंजन कीजिए, अपने दूसरे काम कीजिए। तो करना है आपको रिवीजन, पढ़ाई करते रहना है, और सबसे ज्यादा जरूरी बात अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, अपने फिजिकल हेल्थ का और अपने मेंटल हेल्थ का ध्यान रखना है। अभी आपकी 5 से 6 हिस्ट्री की क्लास होगी, हम मिलेंगे कल 4 से 5 Geography के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Mission Gyan की Ekaksha से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।